एक्शन में है पुलिस, कहीं कोई मामला नहीं है। बढ़ा चढ़ा करके भारतीय जनता पार्टी को प्रस्तुत करने की आदत है। विनोद नारायण झा जी पर मामला आया था तो उस समय वो चुप क्यों थे? उस समय उनको बोलना ना चाहिए था। रावण सेना के संरक्षक के रूप में उनका नाम आया था और एक पत्रकार की हत्या हुई थी। उस समय तो सारे भारतीय जनता पार्टी के नेता चुप्पी साध लिए थे।
बिहार में महागठबंधन के सरकार बनी है और जब से ये सरकार बनी है लगातार विपक्ष हमलावर है कि जंगल राज रिटर्न हो चुका है बिहार में। कल देर रात की घटना है जब राजद के पूर्व MLC अनवर अहमद के बेटे असफर अहमद के द्वारा डीएसपी से हाथापाई की जाती है, बदसलूकी की जाती है पीरबहोर थाने में। उसके बाद से माहौल फिर से गर्म है और विपक्ष पूरी तरीके से सरकार पर हमलावर है। हमारे साथ आरजेडी के एमएलए है एजाज अहमद जी। एजाज जी, सरकार में ये
देखिए, कानून अपना काम कर रहा है और जो लोग कानून के बीच में बाधक बन रहे हैं उन पर कार्रवाई हो रही है। एक्शन में है पुलिस, कहीं कोई मामला नहीं है। बढ़ा चढ़ा करके भारतीय जनता पार्टी को प्रस्तुत करने की आदत है और परसेप्शन बना करके भारतीय जनता पार्टी अपना स्कोर बनाना चाहती है, लेकिन बिहार में वो अपनी विश्वसनीयता खो चुके हैं। जनता के बीच में उनकी कोई विश्वसनीयता नहीं है। जनता सब बातों को समझ रही है, इसलिए जो बेरोज़गार जुमलाबाज पार्टी है उनकी बातों में बिहार की जनता आने वाली नहीं है।
एक बात बताइए, जिनको गिरफ्तार किया गया है वो वार्ड पार्षद है 40 के, एक जनप्रतिनिधि होने के नाते और उनके पिता आरजेडी में पूर्व MLC थे, कहीं ना कहीं पिछले की सरकार में थे वो, आज सरकार आप लोगों की है, मन बढ़ रहा है, ऐसे में ये घटनाएं हो रही है थाने पर।
देखिए, मन बढ़ने का कहीं मामला नहीं है। वहाँ पर जो भी हुआ है उस पर पुलिस ने एक्शन ली है और पुलिस ने रात में ही गिरफ्तार कर लिया। सारे मामले को पुलिस देख रही है और जो भी इस मामले में कानून के बाधक बनेंगे उन पर कार्रवाई होगी।
विपक्ष ये भी कह रहा है कि पुलिस कार्रवाई करने में समय ले रही है आपके सरकार में, क्या सच्चाई है इस बात में?
ये बताना चाहिए विपक्ष के नेताओं को कि जो पूर्व मंत्री विनोद नारायण झा जी पर मामला आया था तो उस समय वो चुप क्यों थे? उस समय उनको बोलना ना चाहिए था। रावण सेना के संरक्षक के रूप में उनका नाम आया था और एक पत्रकार की हत्या हुई थी। उस समय तो सारे भारतीय जनता पार्टी के नेता चुप्पी साध लिए थे। कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर के मामले में भारतीय जनता पार्टी बढ़ा चढ़ा करके प्रस्तुत करती है, परसेप्शन बनाने की कोशिश करती है। बिहार में अब उनका परसेप्शन चलने वाला नहीं है। बिहार की जनता अच्छी तरह समझ चुकी है कि ये सरकार जनता के लिए, जनता के हितों के लिए, जन सरकार के लिए और नौजवानों के रोज़गार के लिए बनी है और उसमें ये पूरी तरह से सक्षम है। आप देखेंगे कि ये सुनवाई और कार्रवाई वाली सरकार है और इसमें किसी को भी कार्रवाई में छोड़ा नहीं जाएगा, चाहे वो छोटे लोग हों या बड़े लोग हों, सभी लोगों पर समान रूप से कानून अपना काम करेगा।
साफ तौर पे राजद के प्रवक्ता एजाज अहमद को आप सुन रहे थे, जिन्होंने बताया है कि ये सरकार सुनवाई और कार्रवाई में विश्वास रखती है। कोई भी व्यक्ति जो आपराधिक छवि का है या किसी नामजद अपराध में है, उस पर सरकार कार्रवाई कर रही है। आप बने रहे फर्स्ट बिहार के साथ। रमन राय।